अगर आप या अटा चक्की का बिजनस शुरू करने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है इस वीडियो में जाने आटा चक्की शुरू करने के लिए किन-किन बातों का ध्यान रखना होगा सही लोकेशन का चुनाव करें वा सिलेक्ट की हुई लोकेशन पर सही जगा का चैन करें इस बिजनस को शुरू करने के लिए इस बात का खयाल रखें कि आप जिस जगा दुकान कर रहे हैं वो बस्ती या कॉलनी में हो जिसे लोग आपकी शौप पर आकर आटा या अन्यक सामगरी को पिस्वा सकें दुकान की लंबाई चुड़ाई ठीक ठाक होनी चाहिए अगर आप किसी दुकान से किसी बिजनस को शुरू करते हैं तो कोशिश करें कि दुकान 18-15 वर्क फीट में हो यदि आप अपने घर से ही इस बिजनस को करने की सोच रहें तो एक छोटे कमरे में भी इसकी शुरुआत कर सकते हैं ये विपार बहुत कम निवेश के साथ भी शुरू हो सकता है मशीनरी और उपकरनों की खरीदारी को मिलाकर एक लाग से डेड़ लाग तक का इन्वेस्ट होगा आम तोर पर आटा चक्की के लिए जो मशीने प्रचलन में हैं वो पच्चीस से पच्चास हजार तक की कीमत पर आ जाती हैं कच्चा माल और अन्य वस्तू में निवेश के लिए कम से कम एक लाग तक का बचट होना चाहिए भारे सरकार मुद्रायोजना के तहत ले लोन भारे सरकार की संस्था Ministry of Micro, Small and Medium Enterprises द्वारा आटा चक्की बिजन्स शुरू करने के लिए लोन दिया जाता है इसके लिए आप एप्लाई कर सकते हैं चोटी तोर पर बिजन्स करने के लिए किसी भी लाइसेंस के आवशकता नहीं पड़ेगी लेकिन अगर आप अपने उद्द्यों को बड़े पैमाने पर करने की सोच रहे हैं तो इन लाइसेंस के लिए एप्लाई करें वेपार का नाम और रिजिस्ट्रेशन, GST रिजिस्ट्रेशन, Food Safety and Standards Authority of India से लाइसेंस तो दोस्तों इस तरह से आप अपना आटाचक्की का बिजन्स शुरू कर सकते हैं और आप इसके बारे में और अधिक जानकारियां चाहते हैं तो आप अपना सवाल कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं, हम जल्द ही आपके तमाम सवालों का जवाब देनी की कोशिश करेंगे ओके क्रेडिट, बिजन्स ओके है